इसके फाइद़ यह कि आपका जो ब्लड का प्रेशर है वह नॉर्मल रहेगा आपको नीन अच्चे आए गी आपको गलस अपने नहीं आएंगे और आपका जो बेपी का प्रॉबलम है वह दिरे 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 हो जाएगा और आपके जो हॉर्मोन से वो धीरे धीरे नॉर्मल हो जाएगे ज़िए नमस्ते में निली मा आप लोग का वास्तु निर्मल केवल में स्वागत हैं परे तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगी क्यूंकि आप लोगों ने मेरे विल्यूस को लाइक किया है और आपको पसंद आ रहे हैं और आप बहुत सारी आपको तो म्हों का मभलत तक बार में जीया कर में मास्तु के माध्यम से आपके यहां पर चाहिक बविशयर और को अलग अलग ट्पस देना चाहिए और दक्षिन दिशा और दक्षिन दिशा के बारे में जो भी जानकरी मैं आज दोंगी तो first मैं आपको यह जानकरी देना चाहती हूँ कि हमें दक्षिन दिशा की और सीर करके क्यों सोना चाहिए तो यह scientific reason है और एक अध्यात्मिक भी reason है तो उसमें आपको अगर देखो हम लोग दक्षिन दिशा के और हमारा सीर करते हैं और उत्तर दिशा के दरब हमारे पैर करते हैं ताकि हमारे ब्लड जो हमारे अंदर जो प्रेशर रहता है वो प्रेशर नॉर्मल रहे ताकि हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो स्मूथली चले स्मूथली चले उसमें कुछ भी ज्यादा एनर्जी ज्यादा नहीं आने चाहिए इसके लिए क्यूंकि हम लोग जोग्रफिय में हम लोगों सिपसिका है क्यूं हमारे इसमें जो दुरू है जो हमरे डायरेक्शन से दक्षिन दिशा उत्तर दिशा यह स्तीर है यह चेंज कभी भी नहीं होते ह है जितने सारी बागी की दिशा है वो वो चैंज होती रहती है तो इसके लिए कम से कम यह देखना है आपके घर में आप का प्रेशर है वो नॉर्मल रहेगा आपको नीन अच्छे आएगी आपको गलस अपने नहीं आएंगे और आपका ठीडिए प्राब्लम है भी देडीडीदी अब्सक्राइब चरुब्लमों छाएगे ऑफ बहुत सारे प्रॉब्लम सभी चल रहे हैं यह सब अगर अच्छी नीन नहीं आएगी तो सुबह आप जल्दी नहीं उठाओगे तो इसके लिए ये जो है रिजन में आपको देना चाहती हूं ताकि आपको पता आप सिर करके देखिए अगर आपको लग रहा है कि आरे हाँ यह हो सकता है तो आप ऐसे कीजिए आपको आठ दिन सिर्फ दक्षि कीजिए और मेरे जीतने सारी वीडियोज आ रहे है आप पहले देखिए अगर आपको अच्छा लगा है तो आप उसको लाइक कीजिए और शेयर कीजिए थैंक्यू